असलाम लेकूम मेरा नाम है फ्रीहा खान आज फिर मैं आप सब के सामने हाजिरू एक नई वक्याब के साथ चले स्टार्ट करते हैं आज हमारा जो फर्स्ट वर्ड है वो है स्नूपॉन Snowporn का मतलब होता है जसूसी करना Snowporn का मतलब क्या होता है जसूसी करना ये एक verb है इसके synonyms क्या होंगे spy eavesdrop to poignosing spite upon ये सब इसके synonyms हैं ये सब इसके जगा बे इस्तमाल हो सकते हैं चलें कुछ sentences देखते हैं don't snope into my affair मेरे कामों में जसूसी मत करो सारा's husband is snoping on her सारा का जो husband है वो उस पर जसूसी कर रहा है इस word को याद रखना है तो इस image को गोर से देखे यहाँ पे एक आदमी है चुके चुपके से room के अंदर देख रहा है तो यह क्या कर रहा है यह जसूसी कर रहा है जब आप किसी भी word को उसकी image के साथ mind में बिठाने की try करते हो तो वो word कभी भी आपके mind से नहीं जाता इसलिए मैं आपके सामने words के साथ साथ उनके pictures पी लेकर आई हूँ चलें next word देखते है bridge bridge भी एक word है जिसका मतलब होता है वादा खिलाफ ही करना ठीक है जासे यह एक पिक्चर में आप देखें यह एक lock बना हुआ है एक ताला बना हुआ है जिसके अंदर किसी नहीं जबर दर्स्ती इसको तोड़ने की कोशिश की है क्योंकि यह मतलब वो क्या कर रहा है वो किसी चीज की खिलाफ वर्जी कर रहा है तो वो जो चीज हो सकती है उसको कहते हैं bridge इसके जो सिनी नम्स हैं वो है violation in trillion to cross the limits चले अब इसके sentences बनाते हैं He breached the agreement which he made with his employer He breached the agreement उसने जो agreement था उसकी खलाफ परजी की यह कौन सा agreement था यह विच लगा के बता रहा है which जो होता है जो बेचान चीजों के लिए इस्तमाल होता है which he made जो उसने किया था वो जो agreement था उसके साथ बनाया था किया था किसके साथ with लगा के बताएगा with his employer अपने employer के साथ what they did उन्होंने जो किया what का मतलब क्या भी होता है जो भी होता है what they did उन्होंने जो किया amounted to amounted to का मतलब होता है किसी एक जीस जो है वो दूसरी जीस के बराबर है what they did amounted to a breach of contract उन्होंने जो भी किया वो किसके बराबर था वो एक contract की खलाफ वर्जी के बराबर था हमारा थर्ड वर्ड है imperative imperative जो होता है वो adjective होता है इसका उर्दू में मतलब होता है जरूरी जरूरी चीज के लिए हम क्या बोलेंगे imperative इसके जो synonym से हैं वो है important critical compulsory essential crucial एक दफार फिर से इसको में revise करते हूं important critical compulsory essential crucial अब इसके sentences देखते हैं it is imperative यह जरूरी है that यह के politicians politicians should be होने चाहिए good communicators वो कह रहा है कि यह बहुत जरूरी है कि जो politicians है उनको एक अच्छा communicator होना चाहिए इन बिजनेस बिजनेस में आप पर मोट रिप्लाइए एक फोरी आंसर इस इंपेरिटीव वो क्या है इंपेरिटीव चलें नेक्स्ट वर्ड देखते हैं इन एडिक्वेट यह भी अच्छाक्टिव है इस में यह पिक्चर देखें अब यह जो इंसान बारिश हो रही है इसके पास तो अंब्रेला है यह जो अंब्रेला है यह इस बंदे के लिए तो काफी है अब इस बंदे की जो अंब्रेला है वो इस बंदे के लिए काफी नहीं है तो इस इमेज को मौइन में रखें और इस वर्ड को याद करें इसका मतलब होता है नाकाफी इसका जो सिनी नम्स हैं वो है इंसुफिशेंट नाकाफी डैफिशेंट लैकिंग ये सारे के सारे इसके सिनी नम्स है चलें इनको सेंटन्स में इस्तमाल करते है मेडिकल रिकॉर्ड्स वर्ड फाउंड मेडिकल रिकॉर्ड्स पाए गए थे जो भी इन एडिकेट मतलब नाकाफी यहां पर यह जो वर्ड के साथ वर्ड की थर्ड फार्म यूज हुई है यह एक पैसिफ स्ट्रॉक्चर है यह हम आने वाली वीडियोस में इसको जरूर कवर करेंगे इस वेजिज वर इन एडिक्वेड उसकी जो तंखवा थी वो बहुत नकाफी थी किस लिए फर लगाकर बताएगा फॉर्ड़नी जरूरत के लिए अब किस चीज की जरूरत के लिए जो रिलेशन शो करते हैं वो उसके लिए हम एक प्रैपोजिशन यूज करते हैं वो तिया ओफ His growing family इसकी भरती हुई family के लिए इसको मैं फिर रपीट करते हूँ His wages were inadequate for the needs of his growing family उसकी जो आमदनी थी वो ना काफी थी उसकी भरती हुई family की जरूरियात के लिए Deployed यह verb है अगर तो आप newspaper reading करते हैं आपको पता है कि यह word daily ही आपकी नजर से गुजरता होगा इसका मतलब होता है तेनाद करना यूस में लाना काम पे लगाना इसके जो सिनी नमज हैं वो होते हैं यूटिलाइज अरेंज सेट आउट अब इसको याद करने के लिए यह सबसे अची पिक्चर है इसमें यह जो फोजी हैं इनको बाहर निकाला हुँआ यह किसी जगा पे तेनाद हैं ठीक है? यह मकसद के लिए काम पे लगाया किया इनको इनको sentence में कैसे यूजES करेंगे? मेरी जोब है वो मुझे इजाज़त नहीं देती fully, मुकमल तोर पर to deploy my skills, talents मेरी जो skills है या talents है उनको इस्तमाल करना मुझे अलाओ नहीं करती मेरी जोब ठीक है? माई जोब डेज़न रेलाओ मी fully to deploy my skills, talents that troops were deployed for battle जो फोजी थे, फोजी वोड डेपलॉइट उनको तेनाद किया गया था किस लिए? for battle, जंक के लिए इसके साथ ही आप मुझे इजाज़त दें मुझे उमीद है कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी जाने से पहले वही बात वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलेगा थेंक यू सो माच